Hi guys, so welcome back to another video. I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। सो गाइस, आज है डेट टेंथ अप्रैल और आज का भी अपडेट आ गया है, मैं आपको बताऊंगा आगे। बट uh, चलो फिर आज फाइनली जो ऊपर जाती हुई रैली थी, इतने दिन से जो ऊपर चल रहा था portfolio, आज जाके फाइनली डाउन, मतलब डाउन मतलब ऊपर नहीं गया है आज, आज नीचे ही आया है। कितना आया है वो मैं आपको अब आगे बताऊंगा, बट उससे पहले गाइस एक क्विक इंट्रोडक्शन दे दूं। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो। आप जैसे देख रहे हो, मैं mutual fund portfolio related मेरा डेली कितना प्रॉफिट में अप आया है, कितना portfolio में अप आया है, डाउन आया है, मैं डेली वीडियो डालता हूँ गाइस। सो जो भी mutual fund में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनको लॉन्ग टर्म पे डेफिनेटली कुछ ना कुछ आइडिया मिलते रहेगा। मार्केट जब अप जाता है, कितना ऊपर जाता है portfolio, mutual fund में रिटर्न्स में कैसा वोलेटिलिटी आती है, तो कितना डाउन जाता है वो टाइम पे मैं ओवरऑल डेली बेस पे कवर करता हूँ, हर दिन वीडियो डालता हूँ ऑलमोस्ट। तो जो भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या कर रहे हैं mutual fund में, आपको लॉन्ग टर्म पे डेफिनेटली हेल्प तो करेगा कुछ ना कुछ। बाकी गाइज डेट फंड बताऊंगा जिन्होंने FY24 में टेन परसेंट के ऊपर रिटर्न दिया है, ठीक है, तो उसके बारे में पूरा एक आपको आर्टिकल शेयर करूंगा। सो पूरा वीडियो एंड तक देखना। बाकी third update as usual YouTube income के रिलेटेड दूंगा, आज का डे रिटर्न कितना आया है और अप्रैल का अब तक का मंथली रिटर्न कितना आ चुका है। सो गाइज अब बात करें आज कितना ऊपर आया है। आज ऊपर नहीं आया है, आज तो नीचे आया है, और नीचे आया है जो वो थोड़ा अच्छा खासा, मतलब ज़्यादा नीचे नहीं आया है। कितना आया है, माइनर सा डिफरेंस हुआ है, वो आया है टू थाउजेंड एटी सेवन रुपीज़ के अराउंड, जो कि zero point twenty two percent minus गया है आज के दिन में। तो ये बड़ा डाउन नहीं है, बट अगेन बहुत दिन के बाद ये रेड देख रहे हैं। अब इतने दिन से आदत हो गई थी ग्रीन ग्रीन देखने का। सो, कोई बात नहीं, देखते हैं अब आगे बढ़े या ना बढ़े, कैसा क्या जाएगा। अब तो पूरा महीना है, अब देखते हैं अप्रैल में। बाकी टोटल परसेंटेज देखेंगे तो 16.82% है, 17% के ऊपर। सो 17% के ऊपर वो मेरा हाईएस्ट टच हो गया अब तक का, जो भी नाइन मंथ से जब से ये कर रहा हूँ इन्वेस्टमेंट, तब से अब तक का सबसे हाईएस्ट रिटर्न मेरा 17% था। बट अब देखते हैं वो रिकॉर्ड ब्रेक करता है कि नहीं, उसके ऊपर और जाता है कि नहीं। तो करंट portfolio का वैल्यू कितना हो चुका है, nine lakh forty seven thousand seven hundred and forty nine rupees. और टोटल अभी एक्स I R देखेंगे तो forty three point zero four percent है। गाइज अभी दिन का देखेंगे आज किसने कैसा परफॉर्म किया डे वाइज में, तो अभी डे रिटर्न देखेंगे किसने कैसा लॉस किया है।
या प्रॉफिट किया है। निपॉन ने देखेंगे स्मॉल कैप ने तो minus one thousand twenty eight rupees के अराउंड है। कोटक का आप देखेंगे तो minus five ninety three rupees के अराउंड है। एक्सेस स्मॉल कैप का देखेंगे तो minus four sixty five rupees के अराउंड है। तो ओवरऑल ये इंडिविजुअली फंड ने लॉसेस किया है। Total losses minus two thousand eighty seven rupees के अराउंड है। अब देखते हैं कल क्या अपडेट आता है, कल ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। उसके लिए आप चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो, ऐसे ही डेली मैं अपडेट देते रहूंगा। सो गाइस चलो अब बात करते हैं पांच debt mutual fund that gives over ten percent return in F Y twenty four. So अब आप देखें गाइस तो कितने डेट फंड है mutual fund in the market 309, जिसमें आउट ऑफ दिस सिर्फ पांच स्कीम, पांच स्कीम्स ने 10% के ऊपर दिया है इन एफ वाई ट्वेंटी फोर में। पे आप देखेंगे तो पहले पे कौन सा है, D S P credit risk fund, इसने टॉप किया है, fifteen point five nine percent return दिया है इन एफ वाई ट्वेंटी फोर, जो कि काफी अमेजिंग है। आप देखेंगे गाइस तो S B I long duration fund है, इसने दिया है टेन पॉइंट थ्री फोर परसेंट और, जो कि अगेन, अच्छा ही है। उसके बाद देखेंगे D S P again, strategic bond fund, एक और डी एस पी का फंड है, इन्होंने दिया है टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे H D F C long duration debt fund, इसने दिया है टेन पॉइंट ट्वेंटी परसेंट। आप देखेंगे निपॉन इंडिया निवेश लक्ष्य फंड, ये फंड ने दिया है ten percent in F Y twenty four. Overall guys ये है पांच फंड। चलो गाइज थोड़ा चैनल का भी अब रिव्यू कर लेते हैं। गाइज ऐसे ही आप लोग सपोर्ट दिखाओ जैसा आप लोग दिखा रहे हो। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज सबको थैंक यू बोलना चाहूँगा। Two thousand five hundred and four subscriber हो गए हैं, ढाई हज़ार सब्सक्राइबर हो गए हैं गाइज। शॉर्ट वीडियोस तो गाइज मैं अराउंड सितंबर से बना रहा था, लास्ट मंथ से, लास्ट ईयर से, बट uh, आप ये बोल सकते हो कि लॉन्ग वीडियो मैंने नवंबर एंडिंग से चालू किया था। तो आप देखिए गाइज ऑलमोस्ट uh, चार से पाँच महीने के अंदर ऑलमोस्ट ढाई हज़ार सब्सक्राइबर आप लोग ने इतना सपोर्ट दिखाया है गाइज। सो गाइज इसलिए गाइज ये साल का मेरा टारगेट है गाइज कि टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर दिसंबर एंडिंग के पहले करा दो गाइज। मैं आपसे इतना सपोर्ट तो चाहता हूँ गाइज, इतना सपोर्ट तो मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ गाइज। और जो लोग ने वीडियो यहाँ तक देखा है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि लॉन्ग टर्म पे डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो गाइज आपको हेल्प मिलेगा ही, चाहे जो इन्वेस्टमेंट कर रहा हो या ना कर रहा हो या कर रहे हैं, जो भी है कैटेगरीज में आपको आ, मैं एक्चुअल अपडेट देते रहता हूँ जितना मेरे से पॉसिबल होता है। तो आ, बाकी गाइज जो लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं आप लोग चैनल को इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप सब जगह शेयर कर दो, ठीक है गाइज। बाकी चलो गाइज अब बात करते हैं आज के यूट्यूब इनकम के रिलेटेड कितना आया है डे रिटर्न और अप्रैल में अब तक। तो गाइज अभी जैसे देखेंगे कितना लास्ट अपडेट जो आया है वन डे रिटर्न का, तो आया है कौन से डेट का ये आया है, तो गाइज ये आया है लास्ट अपडेट 8 अप्रैल का, जो कि है 1.51 डॉलर। और अप्रैल मंथ का देखेंगे अब तक कितना हो चुका है, तो अप्रैल मंथ का जो लास्ट अपडेट अब आया है मंथली, वो आया है 9.54 डॉलर। तो 9.54 डॉलर है जो लेटेस्ट आज का अपडेट है। इसको आप चाहो तो करंट रुपीस कितना है उससे कैलकुलेट कर दो, तो आपको आपको कुछ आइडिया मिल जाएगा कितना हो चुका है अब तक अप्रैल मंथ में। तो गाइस चैनल को ऐसे ही सपोर्ट दिखाओ, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब, कुछ अच्छे कमेंट्स ऐसे ही आप करो गाइस, यही चीज़ मुझे पुश करता है। और आपको जैसे पता होगा, मैं आपको बता दूं कि मेरा फर्स्ट टारगेट है 1 करोड़ हो जाए, एक बार 1 करोड़ अमाउंट हो जाएगा, ये मेरा सबसे पहला टारगेट है। इस इनका कमेंट है, I invest in 4 funds out of 3 are quant small cap, Nippon small cap and quant E L S S tax saver. Great bro, I hope आप इसको लॉन्ग टर्म तक ही कंटिन्यू करोगे एंड वोलेटिलिटी रिस्क सब चीज़ आपने अपने लेवल पे रिसर्च किया होगा इसका। तो गाइस फिर वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। बाकी आप लोग गाइस ऐसे ही अपना सपोर्ट दिखाते रहो और देखते हैं कब तक ये 1 करोड़ होता है। सबसे पहला मेरा मेन टारगेट वही है। अ, बाकी आप लोग गाइस अपना बहुत सारा ख्याल रखो, ध्यान रखो। Bye and take care.